नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। आपको केरल के मल्लपुरम में गर्भवती हथनी को विस्फोटक खिला करके मारने की वो घटना याद है ना, जब हथनी पानी में चली गई थी और कई दिनों तक कराहते हुए उसने अपने प्राण छोड़ दिए थे। वो वीडियो पूरा देश में वायरल हुआ था और केरल के मुख्यमंत्री को सामने आकर के सफाई देनी पड़ी थी। ऐसी ही घटना अब तमिलनाडु के Nilgiris के मसीनागुड़ी से आ रही है, जिसमें हाथी को जला करके मार डालने की दर्दनाक खबर है। दो दिन पहले गंभीर रूप से घायल होने के बाद ये इस हाथी की मौत हो गई थी। कान और पीठ जलने की वजह से वो गंभीर रूप से घायल हो गया था। कुछ लोगों ने हाथी पे जलता हुआ टायर फेंका था, जिसकी वजह से उसकी मौत हुई। देखिए वीडियो में कैसे हाथी को जला करके मारा गया। आपको बता दें कि इस सिलसिले में Nilgiris के मावानेला से रेमंड और प्रशांत नाम के दो शख्स को गिरफ्तार किया गया है और तीसरे यानी रेयान की तलाश जारी है। इन तीनों पे वन्यजीव संरक्षण कानून के तहत मामला दर्ज किया गया है। वन विभाग के मुताबिक रेमंड और रियान दोनों भाई हैं जो अपने पिता के घर में होम स्टे चलाते हैं। होम स्टे में मेहमानों की रुकने की व्यवस्था होती है। प्रशांत इसी होम स्टे के तहत वहां रह रहे थे। वन विभाग ने यह भी बताया कि उनके होम स्टे के नज़दीक आए हाथी को इन तीनों ने वहां से खदेड़ा। जिला प्रशासन ने गैर कानूनी तरीके से चलाए जा रहे उनके लॉज को सील कर दिया है। शुरू में इस घायल हाथी का इलाज मसीनागुड़ी के नज़दीक मुदुमलाई टाइगर रिजर्व में हुआ, लेकिन हाथी के जख्म ठीक नहीं हुए और उसका पूरा कान अलग हो गया। इसकी वजह से उसके खून निकलने शुरू हो गए। बाद में वन विभाग ने इस हाथी को इलाज के लिए थेपाकाडू कैंप ले जाने की कोशिश की, लेकिन बिगड़ते हालत की वजह से उसकी मौत हो गई। कहते हैं कि मसीनागुड़ी में हाथियों के लिए तीन मुख्य रास्ते हैं। वर्तमान में इन रास्तों का उपयोग गैर आदिवासी लोगों की ओर से व्यावसायिक उद्देश्य से किया जा रहा है। इन रास्तों पे कई व्यावसायिक इमारतें हैं, जिसमें होटल और चाय पानी की दुकानें भी बनी हुई है। इन इमारतों ने हाथी के रास्तों पर अपना कब्जा कर लिया है। कोवाई सदाशिवम कहते हैं, यह इलाका अब हाथियों के लिए सुरक्षित नहीं रह गया है। अब जंगल के ही हाथियों के लिए एकमात्र जगह बची है। हाथियों को मारना बिल्कुल बर्दाश्त करने लायक नहीं है। इस जुर्म के लिए उम्र कैद की सज़ा होनी चाहिए। वन्य जीव कार्यकर्ता ओसाई कालिदास कहते हैं कि मसीनागुड़ी में नाइट क्लब पे प्रतिबंध लगना चाहिए, इसको इको टूरिज्म को बढ़ावा मिलेगा।
आ, भूल जाइए मसीनागुड़ी अब इको टूरिज्म की जगह रह गई है, अब यह मनोरंजन की जगह बन चुकी है। इसकी वजह से वन्य जीवों का उत्पीड़न हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने मसीनागुड़ी में हाथियों के इलाके से इमारतों को हटाने के लिए कमेटी का गठन किया और तत्काल इसे रोकने का आदेश दिया है, लेकिन इसके बावजूद इस इलाके में अतिक्रमण जारी है, जिससे वन्य जीवों को नुकसान हो रहा है। हम सभी वन्य जीव कार्यकर्ता इसके खिलाफ कठोर कार्रवाई की योजना बना रहे हैं। लोग वहाँ पे काफ़ी आक्रोशित हैं और कड़ी से कड़ी कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। आईएफएस अधिकारी है प्रवीण आंगुसामी, उन्होंने जो है एक वीडियो शेयर किया है और इस वीडियो में देखेंगे कि किस तरीके से दोनों ने हाथी के ऊपर जलती हुई चीज़ फेंकी और हाथी जो है जलते हुए कैसे वन की तरफ भाग रही है, तड़प रही है। और अब जो कार्रवाई तो हो रही है, लेकिन हाथी को फिर से वापस कैसे लाया जा सकता है, उसे जीवित तो नहीं किया जा सकता। और एक के बाद एक हाथियों को मारने की घटनाएं सामने आ रही है, चाहे वो केरल हो या tamilnadu. इस पे गौर करने की ज़रूरत है और सीरियस एक्शन लेने की ज़रूरत है। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।